नमस्कार जी, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे। तो ये है महाशिवरात्रि वाले दिन का वीडियो, यानी कि आज का ही। सबसे पहले आपको शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और ऐसा कहते हैं कि भाई रात भर जागरण होता है शिवरात्रि के दिन। मेरे हस्बैंड तो बहुत बिलीव करते हैं इन सब बातों में। बाय द वे, मैं आज आपके साथ दो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, शिवरात्रि स्पेशल, व्रत स्पेशल, जिन्हें आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही शानदार, सरल, टेस्टी, हेल्दी। तो मेरे पास कुछ छिलके वाली मूंगफली थी जो मैंने कुकर में डाली थोड़े पानी के साथ और थोड़ा सेंधा नमक डालकर हाई फ्लेम पर पाँच से छः सीटी लगा ली तो मैंने छील रही हूँ। अगर आपके पास नॉर्मल मूंगफली है ना कच्चे वाली, तो आप उन्हें पानी में डालिए, कुकर में डालकर सेंधे नमक के साथ पाँच से छः सीटी लगा लीजिए तो आपकी मूंगफली उबल जाएगी। तो ये मूंगफली मैंने उबाल कर छील ली है। साथ में अब मैं एक मिठाई बनाऊँगी। चौलाई तो मिली नहीं मुझे यहाँ पर, चौलाई के लड्डू हमारे यहाँ बनते हैं, उनसे ही भोग लगता है, बट इट्स ओके, अगर कोई चीज़ ना मिले तो क्या करें, भोग नहीं लगेगा भगवान को लगेगा। तो भगवान जी को भोग लगाने के लिए मैं क्या बना रही हूँ वही मैं आपको बता रही हूँ। तो ये है सिट्रिक एसिड, अब ब्लू बर्ड ब्रांड का लिया है मैंने, किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे ना, अभी एक कप दूध लिया है मैंने, इसे एक पैन में डाला और दूध को अच्छे से गर्म करूंगी मैं। तो ये नॉर्मल दूध है जो फ्रिज में रखा होता है, उबाल कर जो रखते हैं वही दूध था, फुल फैट क्रीम दूध है, कोई भी दूध आप ले सकते हैं। तो दूध को गर्म कर रही थी मैं और गर्म करते करते मैंने इसमें एक चुटकी, सिर्फ एक चुटकी मैंने इसमें डाला है सिट्रिक एसिड। अगर आपके पास नहीं है तो इट्स ओके, आप नींबू की एक दो बूंद इसमें डाल देंगे ना तो भी ये फट जाएगा। हल्का सा हल्का सा दाना हमें से हमें इसमें बनाना है, फाड़ना नहीं है इस दूध को। हल्का सा दानेदार जब ये दूध हो जाएगा तब इसमें एक कप डालिएगा आप डेसिकेटेड कोकोनट या फिर ताज़ा नारियल घिस के भी आप ऐड कर सकते हैं। दो tablespoon dry milk powder इसमें ज़रूर से ऐड करिएगा अगर आपके पास है तो, स्वाद बहुत बहुत अच्छा आएगा। तो कई बार आपने नारियल के लड्डू तो बनाए होंगे अपने घर में, लेकिन ये मिल्क वाले नारियल के लड्डू जिसमें ये मिल्क केक जैसा स्वाद आएगा, ये बनाना आप इस ट्रिक से। चारक दाने आपको सिर्फ सिट्रिक एसिड के डालने हैं एक कप दूध में या फिर एक दो बूंद नींबू की। तो दूध जो है हमें फाड़ना नहीं है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, बस हल्का सा दाना हमें बनाना है। उसके बाद मैंने सारी चीज़ें मिक्स कर दी और बातों ही बातों में गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। आपको इस स्टेज तक इसे गाढ़ा करना है, मध्यम आंच पर लगातार चलाते हुए। आप चाहे तो इसमें कोई फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं डाला है, वाइट कलर का ही बहुत अच्छा लगता है। प्लस आगे मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हमें इसकी प्लेटिंग करनी है। अब मैंने इसमें डाली है वन फोर्थ कप चीनी, यानी कि चार टेबल स्पून, या फिर आप अपनी पसंद के हिसाब से मीठा इसमें ऐड कीजिए। ड्राई मिल्क पाउडर भी डाला था, वो भी मीठा होता है, तो ज़्यादा मीठा ना डालें यहाँ पर। चीनी डालने के बाद पहले तो आपको यह हल्का सा रनी दिखेगा, उसके बाद गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। मुश्किल से दस मिनट लगेंगे, दस भी नहीं लगेंगे, मैंने ज़्यादा ही बताया है। इतनी जल्दी तो मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। अब जब आपको लगे कि आपका जो मिश्रण है उसकी स्टेज ये आ गई है, इकट्ठा हो रहा है, तब आप उसमें एक टेबल स्पून घी डाल दीजिए और आपका मिश्रण बिल्कुल ऐसा इकट्ठा हो जाएगा। घी डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, आपकी मिठाई का टेक्सचर बहुत ही शानदार आएगा, तो घी जरूर डालिएगा। और बस अब ये इकट्ठा हो गया है। अब मैंने गैस की फ्लेम कर दी है बंद और हमारी मिठाई का मामला कम्प्लीटली बनकर है तैयार। अब इसे ठंडा कर लेंगे, तो इसको फैला लीजिएगा।
मैं मंदिर से आ चुकी हूँ, भगवान जी की पूजा पाठ करके मैं मंदिर गई थी मेरे हस्बैंड के साथ। सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग मैं वापस आई तो वापस आने के बाद मैं भगवान के भोग के लिए चीज़ें बना रही हूँ। तो अब क्या करना है आपको? अब आपको ले लेना है थोड़े से पिस्ते। अगर आपके पास पिस्ता नहीं तो it's okay, जो भी ड्राई फ्रूट्स है आप ले सकते हैं, और नहीं है तो भी कोई बात नहीं, वो भी कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको आगे बता दूँगी। तो मेरे पास नट्स हैं, पिस्ता व्हाइट के साथ ग्रीन कलर बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए यहाँ पर चॉपर में मैं काट रही थी और चॉपर का नीचे वाला पार्ट हटा ही नहीं था, तो सारा जो पिस्ता था उसमें ही चॉप हो गया। तो वापस से मैंने उसको डाला चॉपर में, मैं इसे चॉप कर रही हूँ। बिल्कुल इसी तरह का पतला पतला सा पिस्ता आपको चॉपिंग फॉर्म में चाहिए, इसी तरह का श्रेडेड फॉर्म में। आप चाहे तो छोटे से कद्दूकस से कद्दूकस भी कर सकते हैं, मिक्सी के जार में डालकर हल्का सा घुमा भी सकते हैं, या फिर मेरी तरह हर घर में आज ये मैनुअल चॉपर है, इसमें चॉप कर सकते हैं। अब इसमें मैंने एक टेबल स्पून डाला है डेसिकेटेड कोकोनट, और ना इसमें नारियल को भूनना है ना कुछ करना है, फटाफट ये मिठाई बनती है। तो अभी ये जो मिश्रण है गर्म ही है, इसको बिल्कुल ठंडा करने देंगे, मतलब होने देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा ना, थोड़ा सा थिक आपको और लगेगा, पर मुझे सब्र नहीं हो रहा था क्योंकि भाई मुझे बहुत काम है, तो मैंने फटाफट गर्मा गर्म ही हाथों पर घी लगाते हुए इसके लड्डू बना लिए। अभी गर्म है ये काफ़ी, जब ये ठंडा होगा तब आप देखेंगे कि कितनी बढ़िया शेप ये होल्ड कर रहा है। इतना टेस्टी मलाईदार लड्डू आपने कभी नहीं खाया होगा, इसका टेक्सचर अलग ही आता है। नॉर्मल कोकोनट का लड्डू आपने कई बार खाया होगा, लेकिन आप एक बार इसे बनाना, बहुत ही स्वाद, ऐसा लगेगा मुंह में कितना सारा मावा मलाई के साथ आप खा रहे हैं, इतना कमाल का ये बनता है। तो लड्डू बनाकर ये जो हमने मिश्रण रखा था पिस्ते और कोकोनट का, इसमें मिक्स कर दीजिए लड्डू को, अच्छे से कोटिंग कर दीजिए, तो बिल्कुल टेक्सचर वही आएगा लड्डू का जो बाजार में हलवाई की दुकान पर होता है। अगर आपके पास पिस्ता नहीं है तो सिंपली वाइट वाले डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर में लड्डू को लपेट दीजिए, या फिर हल्का सा कलर इसमें मिला लीजिए। जो सूखा पाउडर है ना, इसमें हल्का सा कोई भी कलर मिलाकर आप डेसिकेटेड कोकोनट की जो लेयर ऊपर से लगाएंगे ना, वो बहुत सुंदर लगेगी। तो हमारे लड्डू बनकर तैयार है। टोटल मेरे आठ लड्डू बने हैं। तो लड्डू भोग के लिए बनकर तैयार है। अब मैं बना रही हूँ एक स्नैक जो व्रत में आप कभी भी खा सकते हैं, नॉर्मल डेज में खा सकते हैं, थोड़े बहुत परिवर्तन इसमें किए जा सकते हैं। तो चूंकि ये व्रत स्पेशल बन रहा है तो इसमें हरी मिर्ची, कच्चा आम, हरा धनिया, टमाटर, खीरा, ये सारी चीज़ें हम कट कर लेंगे। अगर आप नॉर्मल डेज में इसे बना रहे हैं तो इसमें आप थोड़ा सा प्याज वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो चूंकि प्याज नहीं खाते हैं व्रत में, इसलिए मैं यहाँ पर ये फलाहारी एक चाट बना रही हूँ जो बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे कभी भी छोटी मोटी भूख जब लगे या फिर अगर आप वेट रिड्यूस करने का प्लान बना रहे हैं तब आप जब भी भूख लगे तब आप इसे बनाकर खाना। इनफैक्ट जब नॉर्मल डेज में आप इसे बना रहे हो, उबले हुए चने भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, कई तरह के परिवर्तन किए जा सकते हैं। तो मैंने खीरा, कच्चा आम, टमाटर काट लिया, एक एप्पल लिया मैंने, और एप्पल बड़ा ही बढ़िया था ये, एकदम मीठा। एप्पल के छोटे छोटे टुकड़े कट करेंगे। सारी सब्जियां जो भी हम ऐड करेंगे एक ही साइज़ की कट कर लेंगे। तो बस ये हमारी खूब सारी सब्जियां जो है तैयार हो गई है।
जो भी खाएगा ना एक कटोरी, फुल पेट भर जाएगा, गारंटीड। भूख बिल्कुल नहीं लगने वाली, इतना हेल्दी होता है ये। खूब सारा हरा धनिया काट लिया है मैंने और बस ये उबले हुए मूंगफली एक बर्तन में डाले और सारी सब्ज़ियाँ डाली। अब ये भोज ब्रांड का मैंने लिया है भुना मसाला, भुना जीरा पाउडर। यूजुअली हम अपने घर में भून कर रखते हैं तो मैंने इनसे मंगवाया था, बहुत ही शानदार फ्लेवर है इसका। ये डाला मैंने एक छोटा चम्मच और एक छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर भी मैंने भोज ब्रांड का डाला है। आधे नींबू का रस और इसमें सेंधा नमक मैंने ऐड किया है। और अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसको, इसमें कोई चाट मसाला वगैरह नहीं जाएगा क्योंकि ये व्रत स्पेशल बन रहा है। नॉर्मल डेज़ में आप इसमें काला नमक और चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं तो ये और भी स्वाद लगेगा। लेकिन ये वाली कटोरी तो ओ माई गॉड गाइस, बहुत स्वाद और बहुत हेल्दी बनकर तैयार हुई थी। तो ये हमारी झटपट चाट व्रत स्पेशल बन गई है। आप इसे कभी भी बनाकर खाना, आपको ये बहुत पसंद आएगी। और ये रहे हमारे लड्डू, एक कप से आठ लड्डू बने हैं और नौ बने थे, भगवान जी को भोग लगा दिया है मैंने, टोटल नौ बने थे। And look at the texture of this laddu, मावा मलाईदार लड्डू बहुत ही शानदार बने हैं, ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएंगे।